हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि bank me paise kaise jama kare. तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। दोस्तों, जब भी हमें अपने या फिर किसी और के अकाउंट में पैसे जमा करने होते हैं तो उसके लिए हमें बैंक जाना पड़ता है और बैंक जाने के बाद हमको वहां से depositslip मिलती है। तो हमें पैसों के साथ उस स्लिप को भरकर बैंक वाले को देना होता है, तभी वो पैसे हमारे डिपॉजिट करता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यही सीखेंगे कि depositslip कैसे भरते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको एसबीआई बैंक की स्लिप है उसे भरना सिखाऊंगा। दोस्तों, आपकी कोई और बैंक है तो उसमें भी आप स्लिप ऐसे ही भर सकते हैं, कुछ तरह का ही फर्क होता है, ज़्यादा फर्क किसी भी बैंक के स्लिप में नहीं होता है। तो आप लोगों की कौन सी बैंक है ये मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, सीखते हैं कि भारतीय स्टेट बैंक यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की पे इन स्लिप कैसे भरे, इसे आप जमा पर्ची भी कह सकते हो। तो दोस्तों, जैसे कि आप एसबीआई बैंक में जाओगे अगर पैसे जमा करने के लिए तो आपको जो स्लिप मिलेगी वो कुछ इस प्रकार दिखेगी। तो यहाँ पे सबसे ऊपर आपको शाखा यानी कि ब्रांच जो है आपकी सिटी की उसका नाम लिख देना है। जहाँ पर एक नंबर किया है वहाँ पर आपको अपनी ब्रांच का नाम, अगर आप मुंबई में रहते हो तो यहाँ पर मुंबई लिख देना है। जो भी आपकी ब्रांच है वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे टू नंबर पे आप लोग देख रहे होंगे कि अकाउंट नंबर, तो यहाँ पर आपको उस व्यक्ति का अकाउंट नंबर लिखना है जिसके खाते में आपको पैसे जमा करने हैं। अगर आप खुद अपने ही खाते में पैसे जमा करना चाहते हो तो आप यहाँ पर अपना नंबर लिख सकते हो, वरना उस व्यक्ति का लिखे जिसमें आप अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो नंबर दो पे हो गया आपका अकाउंट नंबर। उसके बाद नंबर तीन पे यहाँ पे डेट आपको लिखनी है कि कौन सी डेट है आज की जब आप पैसा जमा कर रहे हो। उसके बाद दोस्तों नंबर फोर पे आपको उस व्यक्ति का यहाँ पे पूरा नाम लिखना है जिसको आप पैसे जमा करना चाहते हो। अगर आप यहाँ पे खुद को पैसे जमा कर रहे हो तो आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना है नंबर फोर वाली जगह पे। उसके बाद दोस्तों नंबर पाँच में आपको अमाउंट लिखनी है कि कितने पैसे आपको जमा करने हैं। तो अगर आप लोग हज़ार रुपये या फिर दस हज़ार रुपये जमा करना चाहते हो तो वो रकम यहाँ पर आप लिख दो। उसके बाद आता है नंबर छः। ये दोस्तों ऑप्शनल भी होता है, इसमें आपको मोबाइल नंबर और सातवें नंबर पे पैन कार्ड नंबर देना होता है, लेकिन ये ना भी दे तो चल जाता है। उसके बाद दोस्तों आठवां नंबर है कि जो रकम आपने ऊपर लिखी थी कि मान लीजिए आप दस हज़ार रुपये जमा करना चाहते हो तो इन्हीं अंकों को आपको शब्दों में लिखना है। यहाँ पर वन थाउजेंड रुपीज़ अगर आपने हज़ार रुपये दिए हैं तो शब्दों में उसे लिख देना है आठवें नंबर पर। उसके बाद नौवें नंबर पे वापस आपको अपनी ब्रांच का नेम लिखना है और लास्ट में जो दस है उस पर आपको अपने हस्ताक्षर करने हैं। आप उसके हस्ताक्षर कर सकते हो जो कि बैंक में पैसे जमा करने गया है। अगर आप भी पैसे जमा करने गए हैं तो यहाँ पर आपके हस्ताक्षर लगेंगे।
उसके बाद दोस्तों एक और पर्ची होती है जो कि हमको काट के वापस दी जाती है। तो ये पर्ची कुछ इस तरह से होती है। तो इसमें दोस्तों 11 नंबर पर जैसे दिख रहा है आपको ब्रांच का नाम लिखना है, सेम वैसे ही 12 नंबर पर आपको डेट लिखना है जिसमें आपने वहीं लिखी थी, और जो अकाउंट नंबर आपने वहाँ लिखा था वही अकाउंट नंबर यहाँ लिखना है, यानी कि जिसके अकाउंट में पैसे डाल रहे हो उसका अकाउंट नंबर यहाँ पर लिखना है। और नंबर चौदह में आपको वो लिखना है कि आप किसे पैसे दे रहे हो उसका नाम लिखना है। और पंद्रह में फिर से वही आपको रकम यानी कि आपने हज़ार रुपये डालने हैं तो हज़ार रुपये लिख देने हैं और आपको उन्हीं अंकों को शब्दों में लिख देना है नंबर सोलह पे। उसके बाद दोस्तों जो सत्रह नंबर है वो ऑफिस यूज़ के लिए है, वो इसमें आपको लेबल लगा के ये पर्ची आपको वापस कर देते हैं और ये जो पहले वाली पर्ची है वो उनके पास रख लेते हैं। तो दोस्तों ऐसे आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की पे इन स्लिप यानी कि जमा पर्ची भर सकते हो। अगर इस वीडियो से कोई भी आपका डाउट है तो नीचे कमेंट में मुझसे जरूर पीछे पूछिएगा। दोस्तों इस तरह की जमा पर्ची यानी कि डिपॉजिट स्लिप आप किसी भी बैंक की भर सकते हो, इसमें ज़्यादातर कोई भी डिफरेंस नहीं होता है, बस सारी चीज़ें सेम ही लगभग होती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर करें। और ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें।